एफ्रिका एक ऐसा कॉंटिनेंट जो अपने आप में बहुत डाइवर्सिटी रखता है वास्ट सवाना से लेकर देन से जंगल्स तर यहन आपको बहुत सारे लेंड्सकेप्स देखने को मिलेंगे इन ही वंडर्स में से रीस होते हैं मजस्टिक माउंटेंज सीधा आसमन को छ थूपे हुए एक अलग ही अलूर रखते हैं यह उन एड्वेंचरर्स को चैलेंज करते हैं जो इनकी हेट्स को कॉंकर करना चाहते हैं आफ्रिका के माउंटेंस सर्फ जियोलोजिकल मार्वल्स नहीं है सदियों से यह ओय और रेवरेंस को इंस्पायर करते आए हैं चलिए म अफ्रिका जैसा की इसे कहा जाता है दुनिया के हर कोने से क्लाइमबर्स को बेकन करता है इसका स्नो कैप्ट पीक अजूर स्काई के सामने एक वीकन की तरह एक अनफरगेटबल एक्सपिरियंस का प्रॉमिस करता है यह क्लाइम आर्ड्यूस है इंडूरंस का एक सच्चा ट रूफ अफ्रिका पर खाड़े होके आपको एक अलग ही सेंस ऑफ अकॉम्पलिश्मेंट महसूस होता है ऐसा लगता है जैसे क्लाउड्स को छूलिया जाए किलिमंजरो सिर्फ एक माउंटें नहीं है यह आफ्रिका की ग्रेंज़र का सिंबल है माउंट केनिया हाइट में सर्फ की लिमंजरो से सेकंड एक अलग ही किंड की ब्यूटी प्रेजन्ट करता है इसके जैगट पीक्स और ग्लेशिल वैलीज एक ऐसा लैंड्सकेप खेट करते हैं जो बिल्कुल भी ड्रमाटिक से कम नहीं है यह माउंटें क्लाइंबर्स और ह के लिए एक हविल है यह क्लाइंट चैलेंजिंग है इसके लिए टेकनिकल स्किल्स और फिटनिस का एक अचा लेवल चाहिए होता है लेकिन रिवार्ड्स बिल्कुल एफर्ट्स के लायक हैं समिट से व्यूस सिंप्ली स्पेक्टाकुलर हैं माउंट केनिया फ्लोरा और ग्रेड मना जाता है जिनका मना है कि उनका गॉड न्गय माउंटन की हाइस पीक पर रहा करता था यह कल्चिरल सिग्निफिकेंस माउंट केनिया विजिट करने की एक्सपीरियंस में निक और लेयर एड़ करता है नौर्थ की तराफ जोर्नी करें और एप इंकाउंटर करेंगे एटलस माउंटन्स को एक वास्ट माउंटन रेंज जो मरोको, अलजीरिया और टूनीसिया तक स्प्रेड है यह माउंटन्स इस्ट आफ्रिका की सवानास और जंगल से बिलकुल अलग है यहान, लैंड्सकेप रगड और अनफरगिविंग है टावरिंग पीक्स अरिट प्लेंस से राइस होते हैं उनकी स्लोप्स साधियों की विंड और रेन से एचट हैं अटलस माउंटन्स बर्बर्स का घार हैं नॉमैडिक लॉग जो साधियों से इन माउंटन्स को ट्रवर्स करते आये हैं उनकी कल्चर उतनी ही रिच और टाइवर से है जितना की ये लैंड्सकेप खुट उनके विलिज़ेज, वैलीज में नेस्लेड और माउंटन साइड से चिपक के बेने हुए एक ऐसी वेय ओफ लाइफ की ग्लिम्प्स ओफर करते हैं जो जेनरेशन से ज्यादतर अंचेंजड है सीडर फॉरेस्ट में ट्रेकिंग से लेकर एंशिन रुइन्स एक्स्पोर करने तक यहान हर किसी के लिए कुछ न कुछ है अटलस माउंटन से एक रिमाइंडर हैं की आफ्रिका की ब्यूटी सिर्फ उसके वाइल्ड लाइफ और सवानास तक ही लिमिटेड नहीं है साथ वर्ड हम वेंचर करते हैं ड्रेकिंग की तरफ एक फॉर्मिडबल माउंटन रेंज जो साथ आफ्रिका और लेसोथों तक स्प्रेड है इसका नाम एफ्रिकंज में ड्रेगन्स माउंटन्स बिलकुल इसके जैगेट पीक्स और ड्रमाटिक इसकाप्मेंट्स को डिस्क्राइब करता है ड्रेकिंग्सबर्ग हाइकर्स के लिए एक पैरडाइस है ट्रेल्स लश वैली से होते हूँ, कस्केडिंग वाटरफॉल्स के पास से और पैनोरामिक व्यूपॉइंट्स तक जाते है हावा फ्रेश है, वाल्ड फ्लावर्स और डैंप अर्थ की खुश्बू से भरी हुई ड्रेकिंग्सबर्ग संड रॉक आर्ट की रिच कलेक्शन का घर भी है यह एंशन पेंटिंग्स, संपीपल की लिव्स और बिलीफ्स की एक ग्लिंप्स प्रवाइड करती हैं जो कभी इन माउंटें गुम्टे थे ड्रेकिंग्सबर्ग, आपनी रगड ब्यूटी और कुल्च्छरल सिग्निफिकंस के साथ, आफ्रिका के माउंटन लैंसकेप्स पर एक यूनीक परस्पेक्टिव ओफर करता है दर्वन्जोरी माउंटेंस, माउंटेंस अप दे मून सेंट्रल आफ्रिका में डीप हिदन, उगंदा और देमोक्राटिक रिपब्लिक अफ कॉंगो की बोर्डर पार, लाइक करते हैं ड्र्वन्जोरी माउंटेंस, अकसार मिस्ट में छुपे हुए, यह माउंटेंस एक मिस्टिकल अलूर रखते हैं, इंके स्नो कैप्ट पीक्स सराउंडिंग रेंफॉरस्ट के साथ एक स्टाक कंट्रास्ट ने इन्हें यह नाम दिया ते माउंटेंस अफ्टेंस अफ्टेंस हैं, ट्रेल्स लश रेंफॉरस्ट से होते ही वो, कस्केडिंग वाटरफॉर्स के यह पास से, और अल्पाइन मिडोस तक जाते हैं, हावा अपनी मिस्टिकल ब्यूटी और यूनीक एकोसिस्टम के साथ एक ट्रूली अन्फरगेटबल एक्सपिरियंस ओफर करते हैं, यूनीक एकोसिस्टम्स लाइफ इन दे क्लाउट्स, आफ्रिका के यह माउंट्स सर्फ स्टनिंग लैंड्सकेप्स नहीं हैं, यह यूनीक एको कोरिस्ट सिढखे होते हैं, लाइफ से भरे हुए, जैसे जैसे आप उपर चटे हैं, वेजिटेशन ड्रमाटिकली चेंज होती है, ट्रीज छोटे होते जाते हैं और श्रब्स और ग्रासिस को जगा देते हैं, यहान आपको जाएंट ग्राउंस और जाएंट लोबेलिया ज को यह सपोर्ट करते हैं, बलकि प्यूर प्लैनेट की हेल्थ के लिए भी. उनका गौड, न्गय, माउंट केमिया की हाइस्ट पीक पर रहा करता था, उनकी ट्रेडिशन्स और स्टोरीज में अकसर माउंटन फीचर होता है, जो इसकी कल्ट्रल सिग्निफिकन्स को हाइलाइट करता है, यह बिलीफ्स जेनरेशन से पास होते आये हैं, एफ्रिका के ल काई लोगों के लिए, आफ्रिका के माउंटन्स अल्टिमेट अड्वेंचर रेप्रेजेंट करते हैं, समिट टाक क्लाइम करने का चैलेंज, अपनी लिमिट्स को टेस्ट करने का एक पावरफुल ट्रॉ है, थिन एर, स्टीप स्लोप्स, अन्प्रेडिक्टबल वेधर, य सब फैक्टर्स मिलके एक ऐसा एक्सपिरियंस क्रेट करते हैं, जो चैलेंजिंग और एक्सिलरेटिंग दोनों है, चाहे वो किलिमंजारों के आइकॉनिक स्लोप्स होन, माउंट केनिया के टेकनिकल चैलेंजज़ होन, या फिर अटलस माउंटन्स की रगड ब्यूटी हो, ह लेकिन ये सर्फ फिजिकल चैलेंज की बात नहीं है, इन माउंटन्स को क्लाइम करना सेल्फ डिस्कवरी का भी एक जोर्नी है, ये अपनी लिमिट्स को पुश करने के बारे में हैं, फिजिकली और मेंटली दोनों, ये एक ऐसा एक्सपिरियंस है जो माउंटन्स से रिटर् स्टेशन और अनसस्टेनबल टूरिजम प्राक्टिसेज, ये सब अपना टोल ले रहे हैं, इन नैचरल ट्रेजर्स को प्रोटेक्ट करना सर्फ एक एंवायरमेंटल इंपरिटिव नहीं है, बलकी कॉंटिनेंट की कल्चरल हेरिटिज को प्रेजर्व करने के लिए भी प्रेजर्स के लिए भी धिरिफ करते रहें, आफ्रिका की माउन्टिन्स नैचरल वर्ल्ड की पावर और ब्यूटी का एक टेस्टमेंट है, आइए हम ये इनशूर करें की, ये मजेस्टिक पीक्स आने वाली जेनरेशन्स के लिए भी आफ्रिकन लेंड्सकेप की शान बढ आति रहें